Hey, welcome back. I'm Vivek Bindra. I'm an international motivational speaker, leadership consultant and a CEO coach. आज आपको मजा आने वाला है, दिल से बता रहा हूं। Harvard, स्टैनफोर्ड और Oxford के अंदर जो innovation के बारे में पढ़ाया जा रहा है ना, एक अटेम्प्ट कर रहा हूं सरल भाषा में Hindi में आप तक लाने के लिए। बहुत रिच कंटेंट है आज के video का, इसको मत छोड़िएगा, एंड तक देखिएगा। मोटिवेशनल नहीं है लेकिन इसकी ट्रांसफॉर्मेशनल इंफॉर्मेशन आपको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगी। देखिए video पूरा देखिएगा, इसके एंड में मैं innovation के पांच स्टेप्स बताने वाला हूं। आप भी innovation करना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं एक आइडिया को एग्जीक्यूट कर जाएं, पांच स्टेप्स में होगा। शुरू में बताने वाला हूं हो क्या रहा है और पहले समझना क्या है। देखिए क्योंकि मैं फॉर्मूला तो देता ही हूं तो फॉर्मूले से शुरू कर देता हूं। अगर समझ में ना आए तो भी पूरा video देखिएगा, मैं बता रहा हूं बिल्कुल अलग video है आज का। Innovation should be based on future disruptive projections, not on existing old assumptions. ध्यान दीजिएगा, innovation क्या होता है आज आप जानना चाहते हैं, नेक्स्ट लेवल की बात करेंगे। Innovation should be based on future disruptive projections, not on existing and old assumptions. ये जो एग्जिस्टिंग ओल्ड अजम्पशन होती है ये आपके एक्सपीरियंस के बेस पे होती है। फ्यूचर डिसरप्टिव प्रोजेक्शन आपकी इमेजिनेशन के बेसिस पे होती है। एक्सपीरियंस के बेस पे आप मेंटेन कर जाएंगे, लेकिन इमेजिनेशन के बेसिस पे ही इंप्रूव कर पाते हैं। नेक्स्ट लेवल पे जाने के लिए मेंटेन नहीं करना, केवल इंप्रूव भी करना है। आज मैं आपको एजिलिटी और स्टेबिलिटी की बात करूंगा। एजिलिटी से आप नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे, स्टेबिलिटी से आप प्रोसेस बना के उसको मैनेज कर जाएंगे। अगर बहुत बड़ा प्रोफेशनल सक्सेस चाहते हैं तो किस प्रकार innovation को भी इनोवेट किया जा रहा है, ध्यान से देखिए। जब इन द ईयर 1900 एंड 1910 रेडियो बड़ा प्रचलित हुआ करता था दुनिया में, हो सकता है आपके दादाजी भी खूब रेडियो सुनते हो, लेकिन उस समय किसी को विश्वास नहीं था कि फोटो वाला रेडियो आ जाएगा। 1920 के अंदर जब टेलीविजन आने लगा मेन स्ट्रीम के अंदर, लोग हैरान हो गए, ऐसा भी रेडियो होता है जिसमें बोलने वाले की फोटो दिखाई पड़ेगी। लोगों को विश्वास नहीं हुआ। Disruption का अर्थ है 100% चेंज। उसके बाद रेडियो के ऊपर जब टेलीविजन आ गया, टेलीविजन अभी यहां रुका नहीं। पहले तो black and white CRT TV हुआ करता था, ये सीआरटी होता है कैथोड रे ट्यूब। उसके बाद कलर्ड सीआरटी टीवी आ गया, फिर प्लाज्मा डिस्प्ले पैनल तो आप देखते थे थोड़े थोड़े दिन पहले तक चल रहा था, वो खत्म हो गया। एलसीडी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले ने उसको खत्म कर दिया। LED आ गया, लाइट एमिटिंग डायोड, OLED आ गया, ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड। ये Disruption केवल टीवी टेक्नोलॉजी में नहीं हुआ, टेलीफोन में भी बहुत हुआ। 1940, 50, 60 तक जो ट्रंक कॉल किया करते थे, लोगों को नहीं पता था घंटों वेट करने वाली कॉल अभी खट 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 तुरंत मिल जाएगी। उन दिनों radio common carrier CCC phone हुआ करता था। बाद में वो घुमाने वाला डायलर फोन आया उसके बाद तो फिक्स्ड एनालॉग फोन के बाद पोर्टेबल कॉर्डलेस फोन आ गए। पर फोन यहां नहीं रुके। नाइंटीज़ में जब Mobile फोन आया उसने तो दुनिया हिला दी। कंपनी इतनी स्मार्ट हो गई कि उन्होंने सोचा Mobile के अंदर जितनी चीजें डालते जाएं आदमी का जीवन आसान होता जाएगा। इसको बोलते हैं Disruption. पहले Mobile का इस्तेमाल फोन पे बात करने के लिए किया जाता था, अभी आप देखते जाइए। 1996 में वॉच और कैलेंडर पहली बार डाला गया। उसके बाद 2002 के अंदर पहला कैमरा फोन आया 0.3 मेगापिक्सल का। इवॉल्व होता रहा, ब्लैकबेरी ने ईमेल भी डाल दिया। 2005 में पहला वॉकमैन फोन आया जिसने म्यूजिक और एफएम को समाप्त कर दिया। 2008 में स्मार्टफोन आने लगे जो कि internet, reading newspaper, watching TV सब चीजों को हिला दिया। आज आपके Mobile फोन में घड़ी, calendar, music, radio, FM, movies, TV, games, calculator, booking, banking, shopping, web browsing, email, wallet, maps and navigation, alarm clock, health monitoring, newspaper, camera, file manager, torch. इन्होंने सोचा इसी Mobile फोन के अंदर सब कुछ डालते जाओ, एक एक करके आदमी का जीवन बड़ा आसान कर दो। अभी इतना ही नहीं है, एंड्रॉइड के साथ रोज हजारों नई Mobile एप्लीकेशन बन रही हैं आपके जीवन को आसान करने के लिए। 2030 तक 80% industries को डिसरप्ट कर देंगे ये software. Amazon, Flipkart, Ola, Uber, Airbnb, Paytm, ये सब क्या है? ये खाली सॉफ्टवेयर ही तो हैं जिन्होंने आज धंधा करने के तरीके को बदल दिया है। आज से 20 साल के बाद आपकी जो करंट Skill Set है ये पूरा ऑब्सोलीट हो चुका होगा। 80% जॉब्स एकदम बदल चुकी होंगी, नए प्रकार की जॉब्स आ चुकी होंगी। आज जो स्कूल में पढ़ाया जा रहा है आज से 30 साल के बाद वो किसी काम का नहीं होगा। 2D स्कैनर और प्रिंटर के बारे में आपने, मैंने, सबने सुना है। फोटोकॉपी आपने कराई, कलर प्रिंट आउट आपने कराया, सब जानते हैं। लेकिन 3D स्कैनर प्रिंटर दुनिया में वो तूफान लाने वाले हैं जो किसी को समझ में नहीं आएगा। ये 3D स्कैनर प्रिंटर क्या होता है? 2D मतलब 2 डायमेंशन, 3D मतलब 3 डायमेंशन, 2 डायमेंशन मतलब स्ट्रेट पेपर, 3 डायमेंशन मतलब जैसे एक बॉल, उसको इधर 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 कहीं से भी छू सकते हैं। आजकल बड़ी बड़ी मशीन्स आ गई हैं प्रिंटिंग की जिसमें बीच में स्पेस होता है और वहां पे आप ऑब्जेक्ट को डालो, ऊपर से वो स्कैन कर लेगा पूरा, चारों तरफ से ऑब्जेक्ट को हर तरफ से स्कैन करके अंदर, उसको बोलते हैं एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। कमाल हो गया साहब, आपकी बुद्धि चकरा जाएगी। आज हर चीज की 3D प्रिंटिंग हो रही है। आज हवाई जहाज से लेकर के, एक छोटी बॉल से लेके, एक ईंट से लेके, एक बिल्डिंग से लेके, आपके पांव के जूते से लेके आपकी चम्मच तक हर चीज प्रिंट हो सकती है। एक इंसान को भी प्रिंट किया जा सकता है, जीवित नहीं होगा ऑफ कोर्स, वो इंसान जीवित नहीं होगा, लेकिन हूबहू एकदम वही इंसान खड़ा हो सकता है। Health care, manufacturing, automotive, aerospace, construction, ये सब तो ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहे हैं आज 3D प्रिंटिंग का। आपको जान के बुद्धि चकरा जाएगी, चाइना के अंदर एक कंपनी ने एक दिन में 10 बिल्डिंग 3D से एक्चुअली खड़ी कर दी। हो सकता है आप में लोगों को विश्वास ना हो रहा हो, ना हो तो गूगल पे जाके सर्च कर लेना एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है। रिसेंटली दुबई के अंदर एक कॉर्पोरेट ऑफिस, पूरा का पूरा बिल्डिंग, कई माले की मंजिलों की बिल्डिंग खड़ी कर दी 3D प्रिंटिंग के माध्यम से। 3D प्रिंटिंग बहुत पैसा बचाएगा, बहुत समय बचाएगा। एक कॉर्पोरेट ऑफिस खड़े करने में सालों लग सकते थे। ऑफ कोर्स आज प्रिंटिंग मशीन थोड़ी महंगी है, लेकिन आज से चार साल पहले या तीन साल या दो साल पहले के मुकाबले रोज सस्ती हो रही हैं। मैं उम्मीद कर रहा हूं दो हज़ार पच्चीस तक कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पूरी तरह बदल जाएगी। आज अगर आप ईंट और मिट्टी के साथ बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, चिंता मत करिए, कंपैटिबल मटेरियल के साथ बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल थ्री डी मशीन्स आ गई हैं, जिसमें पहले पूरे मॉडल को स्कैन कर लो और अंदर कंपैटिबल मटेरियल डाल दो तो पूरे पूरे बोल्डर्स वो निकाल के खड़े कर देगा तुरंत बनाते हुए। हाई स्पीड पे हो रहा है, तीन सौ गुना ज्यादा तेज, तीन सौ गुना बड़ा। ऑलरेडी काफी दिन हो चुके हैं, थ्री डी की पहली गाड़ी बन चुकी है ऑलरेडी। आज नब्बे परसेंट मेडिकल डिवाइसेस कई हिस्सों के शरीर के अमेरिका के अंदर थ्री डी प्रिंट किए जा रहे हैं। हो सकता है थोड़े दिन के बाद आपको कोई जूता चाहिए बढ़िया सा, उसका थ्री डी मॉडल लो, स्कैन करके मशीन के अंदर डाल दो, फट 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 नया जूता बनाया, पहना और निकल गई, घर पे ही काम हो जाएगा। जमाना बदल रहा है, दुनिया बहुत तेज बदल रही है, इसको बोलते हैं innovation. चार पांच बातें बड़ी कमाल की बताना चाहता हूं। किसान थोड़े दिनों में किसान नहीं रहेगा, किसान थोड़े दिनों में मैनेजर बन जाएगा, क्योंकि एग्रीकल्चरल रोबोट्स आ जाएंगे, रोबोट फार्मिंग करेंगे, किसान मैनेजर की तरह देखेगा, काम कराएगा। जमाना बहुत तेज बदल रहा है। आपको क्या लग रहा है ऑडी का कॉम्पिटिटर मर्सिडीज और बीएमडब्ल्यू रह जाएगा? बिल्कुल नहीं। ऑडी का कॉम्पिटिटर बनने वाला है गूगल, टेस्ला और Apple. Google, Tesla, Apple. Google तो गाड़ी नहीं बनाता, एप्पल भी गाड़ी नहीं बनाता, तो वो कैसे कॉम्पिटिटर हो जाएगा? अभी देखते जाइए, ड्राइवरलेस गाड़ियां आ रही हैं। ऑलरेडी टेस्ट हो चुका है कैलिफोर्निया की सड़कों पे। ऑलरेडी दो सौ किलोमीटर, पांच सौ, हजार और दस हजार किलोमीटर की ड्राइव गूगल कर चुका है ड्राइवरलेस गाड़ियों के साथ में। उसमें स्कैनिंग लेजर टेक्निक्स बना दी हैं आगे पीछे कैमरा के साथ में, जो सब कुछ चेक कर रहा है। ड्राइवरलेस गाड़ी में जीरो चांसेस होने वाले हैं एक्सीडेंट के, जीरो चांसेस, इतना प्रिसीजन आ रहा है। इस तरफ है ट्रेडिशनल कार मैन्युफैक्चरर और इस तरफ है Tesla, Google, Apple. Traditional car manufacturer evolution approach से काम कर रहा है, कार ऑन व्हील, और Tesla, Google, Apple revolution approach पे काम कर रहा है, कंप्यूटर ऑन व्हील। ये जो ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरर है ना, ये गाड़ी के अंदर कुछ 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 इंप्रूवमेंट ला रहा है, लेकिन ये एप्पल, गूगल और टेस्ला सब कुछ बदल देंगे। थोड़े दिनों में traditional car manufacturing company bankrupt होने वाली है। आप देखते जाइए, इस समय बुद्धि चकरा गई है अमेरिका के अंदर। टेस्ला इलेक्ट्रिक कार जो ला रहा है ना, इस समय ऑलरेडी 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 उनका मार्केट कैपिटल बाकी कंपनियों के मुकाबले सबसे ज्यादा तेज बढ़ रहा है। टर्नओवर उतना नहीं बढ़ा, लेकिन एकदम रेवोल्यूशन ला दिया है गाड़ियों में। बीएमडब्ल्यू, ऑडी, मर्सिडीज, तबीयत खराब हो गई है वहां पे लोगों की, उनके सारे इंजीनियर इस समय परेशान हो रहे हैं टेस्ला के आने से। राडार टेक्नोलॉजी की तरह लीडार टेक्नोलॉजी आ गई है, लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग। ये लिडार टेक्नोलॉजी की मदद से गूगल जो अपनी गाड़ियां बनाने जा रहा है, गूगल एक्चुअली गाड़ी खुद नहीं बनाएगा, वो vendor, manufacturer, supplier, third party साथ में लेकर के ऑर्गेनाइज करेगा, अपना सॉफ्टवेयर, अपने सिस्टम बना करके। उसके बाद पार्टनरशिप में जो गाड़ियां बनाने वाला है ना गूगल, हैरान हो जाएंगे, बुद्धि चकरा जाएगी। आज इस समय जमाना इतनी तेज बदल रहा है, इनोवेटिंग द innovation. इसीलिए कह रहे हैं innovation should be based on future disruptive projections, not on your existing old assumptions. Existing और ओल्ड Assumptions से खाली आप बहुत पीछे रह जाएंगे। सेंसर मॉनिटर गाड़ियों में 3D डायनामिक मैप्स बना देगा, और तो और बाकी सब छोड़िए, चाबी की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिंगरप्रिंट से या आईबॉल रेटिना से ही गाड़ी खोल देंगे। आपको इस समय हो सकता है आने वाले समय के अंदर आपके बच्चों को ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की जरूरत ही ना पड़े, ड्राइवरलेस गाड़ी आएंगी, Mobile एप्लीकेशन से बटन दबाया और जाने की लोकेशन और स्टार्ट करने की लोकेशन डाली, गाड़ी आएगी, आपको पिकअप करेगी, ड्राइवर नहीं होगा, आपको जगह पे छोड़ देगी। प्रिसीजन इतना होगा उसमें एक्सीडेंट होएगा ही नहीं कभी। उससे क्या होगा, धीरे धीरे एक्सीडेंट की संभावनाएं खत्म हो जाएंगी, सड़कों पे एक्सीडेंट नहीं होगा, इंश्योरेंस वालों का धंधा खत्म हो जाएगा, मार्केट इतना तेज चेंज होने वाला है। इनफैक्ट आपको पार्किंग की स्पेस की जरूरत ही नहीं, जितना जहां से चालू किया उतने तक पे किया, गाड़ी आई और चली गई, टेंशन ही नहीं। हो सकता है लोग, क्योंकि अब ड्राइव नहीं करना, लोग दूर रहेंगे, रास्ते के अंदर पढ़ाई करेंगे। इतना तेज Disruption हो रहा है, कब से आपसे कह रहा हूं, पुरानी ओल्ड Assumptions पे मत चलो, future projected disruptions, not on existing old assumptions. Facebook ने एक पैटर्न रिकग्निशन सॉफ्टवेयर ऑलरेडी बना लिया है, इंसान इंसान को पहचानने में गलती कर सकता है, फेसबुक नहीं करेगा, ऐसे पैटर्न डेवलप कर लिए हैं। इनफैक्ट आने वाले समय में स्मार्टफोन इतने सस्ते हो जाएंगे जितनी सस्ती सब्जियां मिलती हैं, और इनफैक्ट जब पढ़ाई भी मैक्सिमम ऑनलाइन हो जाएगी तो ऐसे ऐसे दूर दराज के गांव के लोग भी जिनके पास कोई सुविधा नहीं थी ऑनलाइन ही पढ़ पाएंगे। लिटरेसी रेट बढ़ने के चांसेस काफी तेज हैं। इनफैक्ट आने वाले समय में 2030 के अंदर कंप्यूटर ह्यूमन ब्रेन से बहुत ज्यादा स्मार्ट हो जाएगा। एक्चुअली इस फास्ट मूविंग कॉम्पिटिटिव मार्केट के अंदर इनएफिशिएंट innovation प्रोसेस आपको किल कर देगा, एकदम खत्म कर देगा, आपको समझ में नहीं आएगा। धीरे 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 आप रोज नीचे जा रहे होंगे, अब क्योंकि धीरे धीरे जा रहे होंगे ना तो पता नहीं लगेगा, धीरे धीरे जा रहे होंगे पता नहीं लगेगा, लेकिन कुछ समय के बाद लगेगा ये क्या हो गया, ये क्या हुआ। एक्चुअली इस video को मैंने दो हिस्सों में इसलिए डिवाइड किया क्योंकि जो सेकंड पार्ट है वो अवार्ड विनिंग कंटेंट है। आप में से कई लोग ये खुशखबरी जानते हैं कि वर्ल्ड एचआरडी कांग्रेस और मार्शल गोल्डस्मिथ ने मुझे best leadership trainer in India नहीं, best leadership trainer in Asia का अवार्ड दिया। और ये जो best leadership trainer in Asia का अवार्ड मिला, इसका कारण ही यही है कि ऑर्गेनाइजेशनल लीडरशिप डेवलप करने में मैंने कई टेम्पलेट्स और कई स्टेप्स पर प्रोसेसेस बिल्ड किए हैं जिसने एक लॉस मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन को प्रॉफिट मेकिंग पे लेके गई है। इसीलिए सेकंड पार्ट बिल्कुल मत मिस करिएगा, बहुत पावरफुल है। Here is the second part. अगर इस video में मुझे ज्यादा लाइक्स मिले और काफी फीडबैक कमेंट्स आए तो मेरा उत्साह बढ़ेगा, मैं इस प्रकार के वीडियोस आपके लिए और बनाता रहूंगा। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।